संगर्सों के साथ ही और हमारा एक एक कार्यकरता जो भारती जनता पार्टी की ताना साही का जम कर मुकाबला कर रहा है उसको सबको हिर्दे की गहराईयों से बढ़ाई देना चाहता हूँ और नमन करना चाहता हूँ और इस आम आदमी पार्टी के कार्याले से देश के ताना साह को अगर मेरी आवाद सुनाई दे रही है तो मैं बताना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ यह आम आदमी पार्टी है हमां अंदोलन की कोक से पैदा हुए है तुमारे किसी बदर घुर्की से डरने वाले नहीं है तुमारे किसी बदर घुर्की को डरने वाले नहीं है तुम हमारी पार्टी को बरबाद करना चाहते हो अर्विंद केजरिवा कर तुमने जेल में भेज़ दिया, मनेसी सौधिया कर तुमने जेल में भेज़ दिया, सतेन जेन कर तुमने जेल में भेज़ दिया, उनका गुनाः क्या है? उनका गुनाः यह है कि वो दिल्ली की दो करोड जनता को अच्छी सिक्षा देना चाहते हैं, उनका गुनाः यह है कि वो दिल्ली के बुजर्गों को तीत यात्रा कराना चाहते हैं उनका गुनाई यह है कि वो मुफ्त में पानी देना चाहते हैं हमारी माताओं बेहनों को आर्थिक संकट में अपने पती का चेहरा ना देखना पड़े इसलिए एक हजार रुपए की आर्थिक सहायता देना चाहते हैं उनका गुनाई यह है कि हमारी माताओं बेहने जब मजदूरी करती हैं उनके पास बस का किराया नहीं होता एकाटो वाले की बेती जो कालच जाती है उसके पास बस का किराया नहीं होता उनका गुनाह ये है कि अरबिंद केजरिवाल कहते हैं हमारी बेटियों को, हमारी माताओं को बस की यात्रा के लिए एक रूपए नहीं देना पड़ेगा तो अमिन अस्तान के सबसे बेतरी इंसरकार अरबिंद केजरिवाल की सरकार को गिराना चाहते हो तोड़ना चाहते हो हमारे बिधायकों को डराना चाहते हो आतिसी को गिरिफ्तार करोगे सौरब भरत द्वाज को गिरिफ्तार करोगे दुर्गेस पाठक को गिरिफ्तार करोगे रागो चद्डा को गिरिफ्तार करोगे हमारे बिधायकों के घर पे च्छापे मारी करोगे इनकंटेक्स का च्छापा गुलाब सिंग पे कैलास गेलोट से सारे चार घंटे पूस्ताच ताना साही मजा रख किये इस देश के अंदर ताना साही मजा रख किये मैं कहना चाहता हूँ मैं कहना चाहता हूँ छे महीने जेल में रहके आया हूँ छे महीने जेल में रहके आ हूँ नरेंदर मोदी जेल कान खोल कर सुन लो आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी का एक एक करकरता आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आम आदमी पार्टी का एक एक मंत्री और बिधाख अपने नेता अर्विंद केजरिवाल के साथ खड़ा है अर्विंद केजरिवाल के साथ खड़ा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के साथ खड़ा है क्या कह रहे है भाजपाई भाजपाई कह रहे है केजरिवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते केजरिवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते केजरिवाल मुफ्त बिजली क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल मुहला क्लीनिक क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल बसकी यात्रात फ्री जो मिल रही है उसको क्यों नहीं बंद करते अरे एक छोटी सी सरकार दिल्ली की केजरिवाल की सरकार इतनी बहतरीन सरकार है कि उसके जवाब में गुजरात के अंदर स्कूल दिखाने के लिए मोदी जी को तेंट का स्कूल दिखाना पड़ा याद है कि भूल गए है? आतिसी जी याद है ना? याद है ना याद है ना आप एजुकेशन मिनिस्टर आपने देखा होगा हमारे कारकरता उने का अच्छे स्कूल बनाएंगे अच्छे स्कूल बनाएंगे जहां पर मुख्यमंत्री थे नरंदर मोदी जी उन्होंने का केजरी वाल के टक्कर का स्कूल हमको दिखाना है तो उन उन्होंने कृतिम स्कूल तयार किया टेंट वाला टेंट वाला स्कूल तयार किया हमने दिल्ली के अंदर टेंट वाले स्कूल की जगह एर कंडिशन कमरों का स्कूल तयार किया और नरंदर मोदी ने 25 साल गुजरात में भाजपाईयों के सासन के बाद टेंट वाला स्कूल तैयार किया इस्तीफा दे दो भाई कल को भगवंतमान को गिरिफ्तार कर लो कह दो गे इस्तीफा दो वो केरला के मुख्यमंत्री विजियन उनकी बेटी पे जाद सुरू कर दी कहेंगे विजियन जी इस्तीफा दो मंता बनर जी जी के भतीजे पे जाद सुरू कर दी कहेंगे मंता बनर जी जी इस तीफा दे दो तो इस देश के कानून में कहते हो मुख्य मंत्री और आम आदमी बराबर है तो जरा मुझे बताईए सोमनाद भारती कानून के जानकार है क्या प्रदान मंत्री को कानून में छूट है कानून में छूट है क्या छूट है क्या अरकल को एक मुकदमा मुहाली में लिखा जाएगा दो दरोगा वहां से आएगा एक मुकदमा जारखंड में लिखा जाएगा तीन दरोगा वहां से आएगा एक मुकदमा तमिलाडू में लिखा जाएगा पांच दरोगा वहां से आएगा और पांच मुकदमा बंगाल में हमारी ममता दीदी लिख लेंगी तो दस दरोगा वहां से आ जाएंगे दस दरोगा आ जाएंगे और मोहाली और रोपड वाला दरोगा आएगा कहेगा नरिंदर मोदी जी घर पे है तो भाजपाईयो जवाद दो इसका क्या देश का प्रधान मंतरी बंगाल के ठाने में जाके जाएंगे सामिल होगा की नहीं होगा बताओ मुझे जवाद जो इसका क्या वो सामिल होगा तमिलनाडू की जाएंगे क्या वो जाएंगे सामिल होगा पंजाब के अंदर दरोगा डियस पी एस पी इनीर विपक्ष के राज्यों से रेवन तुरेड़ी के राज्य से सिद्धा रमया के राज से पहुँच गए ग्री मंत्री अमिस्टा के घर में बोले अमिस्टा है उससे पूच्टाज करनी है कहेंगे हम तो ग्री मंत्री है बोलो गिरी मंत्री तो सब समान है इसलिए भाजपाईयों ये नौटंकी हमारे साथ मत केलो तुमारी सारी चालबाजियों को हम लोग समझते हैं अर्विंद केजरिवाल बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे और दिल्ली की दो करोण जनता के के दिल्ली की दो करोण जनता के लिए काम करेंगे कहते हैं चिठी कैसे लिखेंगे छे महीने जेल में रहके आया भाई छे महीने जेल में रहके आया आती सी जी कहलास गैलोत के पाथ जेल भी भाग है उनसे पता कर लिजेगा मैंने तो DPR भी पढ़ा संजी उजा को रास्ते में बता रहा था जेल मैनुवल में लिखा है कोई भी व्यक्ती जेल में रहके असीमित चिठीया लिख सकता है असीमित पढ़ ले ना पता नहीं हमारे मीडिया वाले क्यों नहीं पढ़ पाते बहस चल रही थी केजरिवाल सरकार कैसे लिखेंगे कैसे चलाएंगे चिठी कैसे लिखेंगे असीमित चिठीया लिख सकते हैं अब असीमित उसकी कोई लिमिट नहीं है और अगर कोई सरकारी चिठी लिखनी है तो कोड से पर्मिशन और अगर और सरकारी चिठी कोई एक मिनट, सुन लो बात, और कोई सरकारी चिठी लिखनी है, तो जेल सुप्रिंटेंडेंडन उस चिठी पे मोहर लगा के इसको अटेस्ट कर देता है, अटेस्ट कर देता है, पढ़ लेना, सारे कानून तो तुम लोग जेल भेज भेज के पढ़वा दे रहे हैं, हम लोगों मोदी जी क्या कहते हैं, मोदी जी कहते हैं, भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई, भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई, भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई, पूरव से लेके पस्चिम तक, उत्तर से लेके दक्षिन तक, जितने भरस्टाचारियों सब क अब हाजबा में सामिल करूँगा गलत तो नहीं कह रहा भाई गलत तो नहीं कह रहा रात में दस बजे किस जजबे के साथ हमारा काल करता है ललकार रहा है देखा मोदी जी देखा आके देखा यह हमादमी पाटी के काल करता है देखा देखा ललकार रहा है यह यह तुम्हारे यह तुम्हारे बंदर गुलकी से डरने वाला है भाज भाजपाईयों की बंदर गुलकी से यह कार करता है हमारा डरने वाला है लाठी चलाओगे ना लाठी चलाओगे तुम्हारे पास जितनी मजबूत लाठी है उससे मजबूत हमारे कंदे है उससे मद्बूत हमारे सीने हैं, उससे मद्बूत आम आदमी पार्थी का एक एक कारकरता का जज़बा है, लाठी चलाओगे, कहते हैं ब्रस्टाचारियों को नहीं छोड़ूंगा, एक एक ब्रस्टाचारी को सामिल करूंगा, मुझे आतिसी जी भाजबा के कारकरताओं वे बड़ी दयाती है, सौरब भाई, बहुत दयाती है, बिचारे आसाम में तैयार हुए, वाटर घोटाला, वाटर घोटाला, वाटर घोटाला, बुकले तैयार की, लाठी से उसको छे महिने तक बाटा, कि हैमंत विश्व सर्मा का ब्रस्टा चार है, हमंत विश्व सर्मा का ब्रस्टा चार है, लाठी खाए, जेल में गए, गोपाल राय जी क्या हुआ उसके बाद, क्या हुआ, कारकरता जुलूस निकाल रहा था, मोदी जी हमंत विश्व सर्मा को गले लगा रहे थे, गले लगा रहे थे, वो रोने लग मत्री बना दिया उसके बाद कहने लगे अजीत पवार ने सत्तर हजार करोण का घोटा ला किया है चक्की पिसिंग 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 सारे भाजपाई कार करता लग गये विचारे कहने लगे मोधी जी कह रहें पिसिंग तो पिसिंग करेगा कि मिक्सिंग पिर के लगे हसन मुस्रिफ चीनी घोटा लगी आ सो करोण का फिर के लगे छगन बुझबन ने महारास्टा सदन का घोटा लगी आ और तो और यह भाजपाईयों इनको सरम नहीं आती केते रास्टवादी हैं कह रहे थे आदर्स घोटा लगी आ है हमारे जवानो का पैसा खाया है ये किया है वो किया है आदर्स घोटाले के खिलाब भाजपा का कार करता लाठी का रहा था आदर्स घोटाले वाले मुख्यमंत्री को उठाके राज्यसाभा में भेज दिया भाजपाईयों ने भाजपाईयों ने असोक चौहान को भेज दिया वहां गय कर ल मुल रास वणदू अधिकारी को भाजपा में सामिल कर लिया तो मैंने भाजपाईयों के लिए नारा बनाया है जो जितना बड़ा भरस्टाचारी वो उतना बड़ा पदादिकारी है जो जितना बड़ा भ्रस्ताचारी वो उतना बड़ा पदाधिकारी है भाजपा का पदाधिकारी है मैं भाजपाईयों के लिए बने बोला गोपाल भाई भाजपाईयों के लिए नारा बनाये एस्पेसली जेल में खाली थे कुछ तो काम करना था जो जितना बड़ा भ्रस्टाचारी वो उतना बड़ा पदाधिकारी है और और भाजपाई जब भ्रस्टाचार के खिलाब बोलते हैं तो ऐसा लगता है ओसामा बिन लादेन आइंसा पर उपदेश दे रहा है सूप बोले दो बोले चलनियों बोले जैके बात तर छेद भाजपाई ब्रस्टाचार के खिलाब बोलेंगे भाजपाई केजरिवाल के खिलाब बोलेंगे भाद भाई बोलेंगे जिस आदमी ने आई आरेस की नोकरी को लात मारके भारत की जनता की सेवा करने का संकल्प लिया जिस आदमी ने तेरा दिन तक ब्रस्टाचार के खिलाफ रंडोलन चलाया पंदरा दिन तक कांसन रखा जिस आदमी ने पूरे देस को जगाने का काम किया आम आदमी को ताकत देने का काम किया आप उसके इमानदारी के उपर सवाल उठाते हैं कहते हैं ब्रस्टाचार के खिलाफ बोलोगे भाजपाईयों तुम तुम बोलोगे तुम बोलोगे भारती जनता पार्टी वो पार्टी है हिंदुस्तान की एक मात्र पार्टी याद रख ले न जिस पार्टी का रास्टी अध्यक्ष भारत माता के रक्षा सवदे में रिश्वत खाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया था कौन पकड़ा गया था पंकज भाई कौन पकड़ा गया था बंगारू लक्षमर बंगारू लक्षमर वो कौन था भारती जनता पार्टी का रास्टी अध्यक्ष कैमरे के सामने किस मामले में रिश्वत ले रहा था रक्षा सोदे में किसके रक्षा सोदे में भारत माता के रक जिस पार्टी के रास्टी अध्यक्ष को पूरी दुनिया में भारत माता की रक्षा सोदे में दला लिखाते हुए देखा वो पार्टी भ्रस्टाचार के खिलाब बोलती है तुम अर्विंद केजरिवाल पे सवाल उठाते हो भाजपाई हो तुम लोग तुम लोग उठाते हैं सवाल अरे इतना ही नहीं बिल्कुल ठीक का सौरब भाई ने बंगारू लक्षमन को सिर्फ रिश्वत खाते दुनिया में नहीं देखा बंगारू लक्षमन को रिश्वत खोरी के मामले में सजा हुई है सजा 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 याफ्ता पार्टी के लोग है यह भारती जनता पार्टी के लोग याद रखना इसलिए भाजपाईयों का अगला नाम क्या है बीजेपी नहीं बंगारू जनता पार्टी क्या नाम है इनका